2024 में एक यूट्यूब चैनल मत खोलना अगर आपके पास इन छह चीजों की नॉलेज नहीं है तो, वरना आप भी 90% यूट्यूबर्स की तरह अपनी जिंदगी के एक दो साल बर्बाद कर लेंगे और एंड में कहेंगे कि यूट्यूब तो लक का गेम है। और इन छह पॉइंट्स में से लास्ट पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो आपको सिर्फ एक यूट्यूबर नहीं बनाता बल्कि आपको एक रियल इन्फ्लुएंसर बनाता है। इसलिए वीडियो को स्किप करने की गलती बिल्कुल भी मत करना, वरना आपका फेल होना तय है। तो शुरू करते हैं पॉइंट नंबर वन से, जो कि है 2024 के शुरू होते ही आप लोगों ने एक रेजोल्यूशन तो बना ही लिया होगा कि इस साल मैं अपने चैनल पे इतने सब्सक्राइबर्स तो गेन करके रहूंगा ही रहूंगा, या फिर एक नया चैनल बनाऊंगा और उसे किसी भी हालत में मोनेटाइज करवाऊंगा। लेकिन एक महीना हो गया है और आपको कुछ भी ग्रोथ नहीं दिख रही है और आप ऑलरेडी गिव अप करने की हालत पे हो। इसका रीजन ये है कि आपको पता ही नहीं है कि यूट्यूब का एल्गोरिदम वर्क कैसे कर रहा है। आप जानते ही नहीं हो कि यूट्यूब आपसे चाहता क्या है और बस एक तरफा प्यार की तरह आप अपनी तरफ से एफर्ट डाले जा रहे हो और कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। यूट्यूब एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जो कि एड रेवेन्यू से अपनी मेन अर्निंग करता है और हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की तरह यूट्यूब को सिर्फ एक ही चीज चाहिए, वो है कि लोग उसके प्लेटफॉर्म पे बने रहे जितनी ज्यादा देर तक हो सकता है उतनी ज्यादा देर तक, तभी यूट्यूब को फायदा होगा। और इसमें यूट्यूब आपकी मदद चाहता है, आपसे एक ऐसा कंटेंट बनवा के जिसको लोग ज्यादा देर तक देखे और यूट्यूब पे बने रहे। लेकिन 90% यूट्यूबर्स इस बात को नहीं समझते हैं और इसलिए यूट्यूब उनका कंटेंट कभी भी ऑडियंस को सजेस्ट नहीं करता है। इसे एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लेते हैं आपने एक नया यूट्यूब चैनल खोला और आपने अपनी एक वीडियो अपलोड करी। यूट्यूब उस वीडियो के टाइटल, डिस्क्रिप्शन और कीवर्ड्स के बेसिस पे उस वीडियो को कुछ लोगों को सजेस्ट करेगा, जिसके बाद वो लोग आपके थंबनेल के बेसिस पे आपकी वीडियो पे क्लिक करेंगे और उसे देखेंगे, जिससे यूट्यूब को ये पता चल जाएगा कि आपकी वीडियो किस तरह के लोगों को पसंद आ रही है। और फिर यूट्यूब सिमिलर इंटरेस्ट वाले लोगों को आपकी वीडियो भेजेगा और फिर चेक करेगा कि वो लोग आपकी वीडियो पे कैसा रिएक्ट कर रहे हैं। यूट्यूब बेसिकली दो चीजों को ट्रैक करता है, वॉच टाइम और एंगेजमेंट। यूट्यूब देखेगा कि जिन लोगों को उसने आपकी वीडियो सजेस्ट की थी वो कितनी देर तक आपकी वीडियो देख रहे हैं। अगर ऑडियंस उसे काफी देर तक देख रही है या फिर पूरा देख रही है तो यूट्यूब उस वीडियो को और ज्यादा प्रमोट करेगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों को दिखाएगा, क्योंकि इस वीडियो की वजह से लोग यूट्यूब पे सात से दस मिनट एक्स्ट्रा रुक रहे हैं, जिससे यूट्यूब काफी मोटा पैसा छाप रहा है। वहीं अगर इस वीडियो की ऑडियंस रिटेंशन कम होती तो यूट्यूब इसे सजेस्ट करना बंद कर देता, क्योंकि यूट्यूब अपनी ऑडियंस का मूड खराब करके उसे दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे नहीं भेजना चाहता है। ठीक इसी तरह अगर आपकी ऑडियंस आपकी वीडियो पे एंगेज कर रही है, यानी कि लोग उस पर कमेंट कर रहे हैं या फिर उसे शेयर कर रहे हैं, तो भी यूट्यूब आपकी वीडियो को प्रमोट करेगा, क्योंकि अगर आपकी वीडियो शेयर की जा रही है तो लोग बाकी प्लेटफॉर्म को छोड़ के आपकी वीडियो देखने आ रहे हैं, जिससे अगेन यूट्यूब का मेन मोटिव कंप्लीट हो रहा है, लोगों को अपने प्लेटफॉर्म पे रोक के रखना। और वहीं अगर आपकी वीडियो पे कुछ ज्यादा कमेंट्स आ रहे हैं तो काफी सारे लोग कमेंट्स का रिप्लाई भी करेंगे, बहसबाजी भी करेंगे और किसी न किसी तरह एंगेज करेंगे, जिससे आपका तो मेंटल पीस खराब हो जाएगा, लेकिन यूट्यूब अपना पैसा छाप लेगा आपको कुछ एक्स्ट्रा मिनट इस प्लेटफॉर्म पे रोक के। लेकिन वहीं अगर आपकी वीडियो एंगेजमेंट ला के नहीं दे पा रही है या फिर वॉच टाइम ला के नहीं दे पा रही है तो यूट्यूब आपकी वीडियो को यूजलेस समझेगा और उस पर अपना टाइम वेस्ट नहीं करेगा। अब आधे से ज्यादा लोग इस चीज को नहीं समझ पाते हैं और वो लगातार यूट्यूब पे अपना कंटेंट डालते रहते हैं, जिसकी वजह से वो ग्रो ही नहीं कर पाते।
आपको इस चीज को समझने की जरूरत है कि यूट्यूब आपसे आपकी वीडियोस नहीं चाहता है, वो आपसे आपका वॉच टाइम और एंगेजमेंट चाहता है। और ये चीजें कैसे लानी है, आपको इस चीज पे ज्यादा फोकस करना चाहिए। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज, एल्गोरिथम टाइम के साथ चेंज होता रहता है। 2014 में जब यूट्यूब पे ज्यादा क्रिएटर्स नहीं थे, तब डजेंट मैटर कि आप किस तरह की वीडियो बना रहे हैं, अगर आप ज्यादा वीडियोस डाल पा रहे हैं तो आपका वायरल होना कंफर्म था, क्योंकि उस टाइम पे यूट्यूब को ऑडियंस को अपने प्लेटफॉर्म पे लेके आना था, जो कि रेडियो या टीवी पे घुसे रहते थे। यूट्यूब उनको अपने प्लेटफॉर्म में फंसाना चाहता था, इसलिए उस टाइम पे जितनी ज्यादा वीडियोस होती थी उतनी ज्यादा वेरायटी होती थी और उतनी ज्यादा लोग अट्रैक्ट होते थे। लेकिन 2018 में जब क्रिएटर्स काफी ज्यादा हो गए थे, तब यूट्यूब अपनी ऑडियंस को बुला नहीं रहा था, बल्कि जो ऑडियंस उसके पास है उनको सस्टेन कर रहा था। इसलिए उस टाइम पे यूट्यूब ने लंबी वीडियोस को प्रमोट करना स्टार्ट कर दिया था। अगर आप उस टाइम पे कुछ एक घंटे की वीडियो या फिर 30 मिनट की वीडियोस बनाते तो आपकी वायरल होने के 90% चांसेस ज्यादा थे। और इसके बाद 2020 में एक और चेंज आता है, जब टिकटॉक और रील्स का जमाना स्टार्ट हो जाता है। अब लोगों को लंबी वीडियो नहीं देखनी थी, बल्कि उनको जल्दी जल्दी वीडियोस देखनी थी, और इसलिए यूट्यूब ने शॉर्ट्स इंट्रोड्यूस किए। और इवन अभी भी यूट्यूब शॉर्ट्स को काफी ज्यादा प्रमोट कर रहा है, क्योंकि शॉर्ट्स देखते देखते कब एक दो घंटे निकल जाए पता ही नहीं चलता। और यही तो यूट्यूब को चाहिए कि आप उसके प्लेटफॉर्म को छोड़ के जाओ ही ना। और एज ए यूट्यूब क्रिएटर अगर आप बिना एल्गोरिदम को समझे वीडियो अपलोड करना स्टार्ट करोगे तो आपका फेल होना गारंटेड है। लेकिन क्या एल्गोरिदम एक लौता फैक्टर है जो कि आपके फेल होने का रीजन हो सकता है? नहीं। अगर आप अभी तक इस भ्रम में जी रहे हैं कि आप रोज वीडियो डालेंगे और आपकी कोई ना कोई वीडियो तो वायरल हो ही जाएगी, तो आप बहुत ही जल्दी अपनी मेहनत और टाइम बर्बाद करके क्विट करने वाले हैं, क्योंकि आपको इस चीज को समझने की बहुत ही ज्यादा जरूरत है कि क्वालिटी ओवर पावर्स क्वांटिटी। अगर आप दो चैनल्स खोलते हैं जिनमें से आप एक चैनल पे साल में सिर्फ चार क्वालिटी वीडियोस बनाते हैं और वहीं दूसरे चैनल पे साल में तीन सौ पैंसठ वीडियोस बनाते हैं, लेकिन सारी वीडियोस बिलो एवरेज है, तो वो जो चार वीडियोस वाला चैनल है वो मिलियन सब्सक्राइबर्स गेन कर चुका होगा। वहीं तीन सौ पैंसठ वीडियोस वाला चैनल हो सकता है कि दस हजार सब्सक्राइबर्स भी गेन ना किए हो। रीजन बीइंग कि वो चार वीडियोस की क्वालिटी तीन सौ पैंसठ वीडियोस से भी ज्यादा है। और यही रीजन है कि डिकोडिंग वाईटी, मैं और कई सारे छोटे चैनल इतनी जल्दी ग्रो कर पाए, वो भी इतनी कम वीडियोस में, क्योंकि ये चीज हमें पता थी। अगर आपको क्वालिटी कंटेंट बनाने में एक महीना लगता है तो कोई बात नहीं, लेकिन बिलो एवरेज कुछ भी मत दिखाइए, क्योंकि अभी यूट्यूब पे ऑप्शंस की भरमार है। अगर ऑडियंस को आपकी वीडियो पसंद नहीं आई तो वो किसी और के चैनल पे जाके उसकी वीडियोस देख लेंगे और यूट्यूब ये चीज देखेगा तो यूट्यूब उसके चैनल को प्रमोट करेगा। वहीं अगर ऑडियंस को आपकी वीडियो पसंद आ गई तो वो आपकी वीडियोस के लिए वेट किया करेंगे और यूट्यूब इस चीज को भी देखेगा और फिर वो आपके चैनल को भी प्रमोट करेगा। लेकिन वीडियोस की क्वालिटी बढ़ाए कैसे? तो वीडियोस की क्वालिटी बढ़ाने के लिए आपको कोई महंगे गैजेट्स की जरूरत नहीं है, बल्कि आपको सही टेक्निक्स की जरूरत है, जिससे कि आप सही स्क्रिप्टिंग, वॉइस ओवर और एडिटिंग कर पाओ। अब ऑल्दो और भी कई सारे फैक्टर्स होते हैं जो कि क्वालिटी कंटेंट बनाने के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन ये तीन चीजें बेसिक है। और अगर आपको इसको अच्छा करना है तो आप मेरी how to grow on YouTube playlist देख सकते हैं, जहाँ पे मैंने हर एक पॉइंट को अच्छे अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है। और जब आप ये प्लेलिस्ट देख के ग्रो हो जाएंगे तब आपको रियलाइज होगा कि आप वो सारी गलतियां करने से बच गए जो कि हमने सालों तक की थी। लेकिन सिर्फ क्वालिटी कंटेंट और एल्गोरिदम को समझने से आप अपने चैनल को फेल होने से नहीं बचा सकते हैं, क्योंकि यूट्यूब अगर आपकी वीडियो ऑडियंस तक पहुंचाएगा ही नहीं, उसे इंप्रेशंस देगा ही नहीं, तो वीडियो का आप क्या ही करोगे।
अगर आपको नहीं पता कि रिटर्निंग व्यूअर्स कैसे इंक्रीज करे या फिर न्यू व्यूअर्स को कैसे गेन करे या फिर अपनी वीडियो को रैंक कैसे करवाए या फिर C T R, R P M, C P M जैसी चीजें क्या होती है, तो आप एक बड़े से जंगल में बिना मैप के निकल चुके हैं, जहाँ पे आधे रास्ते में आपको यूट्यूब नाम का एक शेर खाने वाला है। एसईओ में रैंक करने के लिए बेसिकली आपको तीन चीजों की जरूरत होती है, टाइटल, कीवर्ड्स और थंबनेल। और इनके सिवाय अपने एसईओ को ट्रैक करने के लिए और उसे और भी ज्यादा इंप्रूव करने के लिए आपको यूट्यूब के एनालिटिक्स को अच्छी तरह से देखना आना चाहिए, क्योंकि अगर आपको अपना एनालिटिक्स समझ नहीं आ रहा है तो आप अपनी ऑडियंस को नहीं समझ पा रहे हो। एंड अगेन, अगर आप अपनी ऑडियंस को समझ नहीं पा रहे हो तो एल्गोरिदम आपकी मदद नहीं करेगा। अब सही से टाइटल, डिस्क्रिप्शन और हैशटैग्स कैसे डालते हैं इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, लेकिन एनालिटिक्स को स्टडी कैसे करें, उसे इंप्रूव कैसे करें और उसके साथ उसको ऑप्टिमाइज कैसे करें, इसके ऊपर मैंने अभी तक कोई भी वीडियो नहीं बनाई है। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इस टॉपिक पे एक वीडियो बनाऊं तो कमेंट सेक्शन में एनालिटिक्स लिख दीजिए, एक हजार कमेंट्स होते ही मैं वीडियो बनाना स्टार्ट कर दूंगा। बस सोचिए, आप सब कुछ सीख जाते हैं और अपने चैनल की क्राइटेरिया को पूरा करने के बाद उसे मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करते हैं और यूट्यूब आपको रिजेक्ट कर देता है। ऐसा होने के चांसेस बहुत ही ज्यादा है अगर आपको नहीं पता कि यूट्यूब की पॉलिसीज और गाइडलाइंस क्या है। यूट्यूब की नई पॉलिसी के अकॉर्डिंग आप अपने चैनल को 500 सब्सक्राइबर्स और 3000 वॉच hours से भी मोनेटाइज करवा सकते हैं या फिर शॉर्ट्स के 3 मिलियन व्यूज से भी। ये क्राइटेरिया पहले 1000 सब्सक्राइबर्स और 4000 घंटे का था और 10 मिलियन शॉर्ट्स के व्यूज। लेकिन यहाँ पे यूट्यूब एक गेम खेल रहा है। आप अगर 500 सब्सक्राइबर्स के साथ अपने चैनल को मोनेटाइज करवाते हैं तो आपको एड रेवेन्यू नहीं मिलेगा, बल्कि आपको सुपर चैट, मेंबरशिप और मर्चेंडाइज का ऑप्शन मिलेगा, जिनसे कि काफी कम अर्निंग होती है। आपको एड रेवेन्यू नहीं मिलेगा जो कि हमारा मेन सोर्स ऑफ इनकम होता है। लेकिन यूट्यूब ने ऐसा क्यों किया? अपने क्रिएटर्स को बचाने के लिए। यूट्यूब आप पे मेहरबान नहीं हो रहा है, बल्कि टिकटॉक ने अपना क्राइटेरिया लो कर दिया था, इसलिए यूट्यूब को भी लो करना पड़ा ताकि उसके क्रिएटर्स यूट्यूब को छोड़ के टिकटॉक पे ना भागे। और अगर आपको लग रहा है कि आप सिर्फ शॉर्ट्स बना के वायरल हो जाओगे और अपने यूट्यूब चैनल को मोनेटाइज करवा लोगे, तो let me tell you one thing, shorts पे अर्निंग ना के बराबर है अंटिल आपके हर शॉर्ट्स मिलियन व्यूज के ऊपर ना जा रहे हो। बल्कि एक शॉर्ट को वायरल करने से ज्यादा आसान एक लॉन्ग फॉर्म कंटेंट को वायरल करना है। लेकिन यूट्यूब ने आपके दिमाग में इसकी टोटली अपोजिट चीज भर दी है, जिसकी वजह से आप काफी ज्यादा टाइम और मेहनत बर्बाद करने वाले हैं। अगर आपको सिर्फ वायरल होना है तो शॉर्ट्स आपके लिए सही चीज है, लेकिन आप अगर यूट्यूब पे एक करियर बनाना चाहते हैं और यहाँ से अर्निंग करना आपका मेन गोल है तो आपके लिए शॉर्ट्स सही चीज नहीं है। इसके सिवाय एआई के ट्रेंड में होने के कारण यूट्यूब ने एआई से रिलेटेड भी काफी सारी पॉलिसीज निकाली है, लेकिन इन पॉलिसीज में कहीं पे भी एआई वॉइस यूज करने से मना नहीं किया गया है अंटिल आप किसी और की वॉइस को क्लोन करके अपनी वीडियो बना रहे हो। अगर आप इलेवन लैब जैसी किसी वेबसाइट से अपनी वॉइस जनरेट करवा रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप उसको बोलते हो कि डोनाल्ड ट्रंप जैसी वॉइस को क्लोन करके आपकी वीडियो बनाए तो आपके लिए एक प्रॉब्लम है। सेम वे में अगर आप एआई से कोई वीडियो जीरो से एडिट करवाते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आप किसी और का कंटेंट उठा के उसे एआई में डाल के कुछ और बनवाते हो और फिर उसे यूट्यूब पे अपलोड करते हो तो आपके लिए एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है। और इवन आप एआई की वॉइस को भी लगातार यूज नहीं कर सकते हो डायरेक्टली, वरना वो रीयूज कंटेंट में आ जाएगा। आपको अपनी वॉइस को थोड़ा सा एडिट करना पड़ेगा। ठीक इसी तरह कॉपीराइट क्या है, इससे कैसे बचा जाता है और सही तरीके से किसी को एट्रीब्यूट्स कैसे दिए जाते हैं ताकि कभी लीगल केस में ना फंसे, इन सब की नॉलेज होना बहुत ही जरूरी है। वरना मैं ऐसे भी कई क्रिएटर्स को जानता हूँ जिनके मिलियंस में सब्सक्राइबर्स थे, लेकिन ये पॉलिसी गाइडलाइंस को वायलेट करने की वजह से रातों रात उनका चैनल गायब हो गया। कॉपीराइट के ऊपर मैं अलग से एक डेडिकेटेड वीडियो जरूर बनाऊंगा, क्योंकि ये एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है और साथ में काफी कॉम्प्लेक्स भी है। आप कह सकते हैं कि इसको समझाने के लिए एक लॉ की डिग्री होना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि यूट्यूब की कॉपीराइट पॉलिसी यूएसए के एक्ट के अकॉर्डिंग चलती है। लेकिन इससे डरने की कोई भी बात नहीं है, बस आपको थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए ताकि आपका करियर बच सके। अब ऐसे भी कई सारे चैनल्स हैं जिन्होंने इन सब चीजों का ध्यान रखा था, लेकिन आज उनकी हालत एक नए यूट्यूबर से भी बेकार हो रखी है। लेकिन ऐसा कैसे हुआ? यूट्यूब एक रियल बिजनेस है और हर बिजनेस की तरह यहाँ पे भी कंपटीशन है, और अगर आप अपने कंपटीशन को नहीं भाप पाए तो आपका कंपटीशन आपको खत्म कर देगा। और कुछ ऐसा ही हुआ है जुन्नू की टेक और फैक्ट टेक के साथ। और ये प्रॉब्लम आपको सिर्फ तब नहीं आएगी जब आप ग्रो कर चुके होगे, बल्कि आप जब ग्रो करने की कोशिश कर रहे होगे तब आपको रियलाइज होगा कि आपसे बेहतर चैनल्स आपके बिल्कुल बगल में ही खड़े हैं और आपसे कम्पीट कर रहे हैं। और अगर आपको उनको पीछे छोड़ना है तो आपको कुछ ऐसा करना पड़ेगा जो कि कोई और नहीं कर रहा है, वरना आप भी उन 90% यूट्यूबर्स की तरह इस कॉम्पिटिशन में दब के खत्म हो जाओगे। अब अगर आप सोच रहे हैं कि मैं नीश ही ऐसी सिलेक्ट करूंगा जिसमें कंपटीशन ना के बराबर हो, तो आप बहुत ही गलत हो, क्योंकि ऐसी कोई भी नीश नहीं है जिसमें कंपटीशन ना हो। आप कुछ भी इमेजिन कर सकते हैं और जब आप सर्च करेंगे तो आपको उसमें कंपटीशन मिलेगा ही मिलेगा। तो कंपटीशन से बचे कैसे? इसका सिर्फ एक ही तरीका है कि आपको ट्रेंड के साथ चलना पड़ेगा, एडेप्टेशन करनी पड़ेगी और साथ में अपनी एक यूनिक आइडेंटिटी बिल्ड करनी पड़ेगी। इवन हमारी नीश में भी काफी सारे क्रिएटर्स पांच साल से भी पहले बैठे हुए हैं, लेकिन पिछले एक साल में एक नया ट्रेंड आया है जिसकी वजह से इन बड़े क्रिएटर्स को भी मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है, वो है एडिटिंग का ट्रेंड। ये सारे क्रिएटर्स अपनी फेस कैम वाली वीडियोस को हटा के अब एक व्हाइट बोर्ड पे आ गए हैं, जहाँ पे ये व्हाइट बोर्ड पे सारी चीजें एक्सप्लेन कर रहे होते हैं। लेकिन नए ट्रेंड में जहाँ एडिटिंग के थ्रू हर चीज को एक्सप्लेन किया जा रहा है, उसे ये अडेप्ट नहीं कर पाए, जिसकी वजह से छोटे चैनल्स भी इनसे ज्यादा व्यूज ले जा रहे हैं। और ठीक इसी तरह छोटे चैनल्स में भी कॉम्पिटिशन काफी ज्यादा बढ़ गया है, जहाँ पे ग्रो करने के लिए आपको कुछ यूनिक करना पड़ेगा और वो कोई भी छोटी सी चीज हो सकती है, चाहे आपके बोलने का तरीका हो सकता है, आपकी स्क्रिप्टिंग का स्टाइल हो सकता है, या फिर मेरी तरह एक एआई अवतार हो सकता है, लेकिन कुछ अलग जो कोई और ना कर रहा हो। अब अगर आप कंपटीशन से बच भी गए तो आपको वो करना है जो बड़े क्रिएटर्स मजबूरी में नहीं कर पाते हैं और छोटे क्रिएटर्स बिना किसी प्रॉब्लम के कर सकते हैं। 2024 में हर क्रिएटर को पता है कि उसकी ऑडियंस की वैल्यू कितनी है, इसलिए वो रेगुलर बेसिस पे क्यू एंड ए और लाइव स्ट्रीम्स करते रहते हैं। लेकिन अगर आपने इन चीजों को इग्नोर करने की गलती की तो आपका यूट्यूबर बनने का सपना सपना ही रह जाएगा। ऑडियंस को कोई सेलिब्रिटी नहीं चाहिए, बल्कि उनको एक मेंटोर या फिर एक फ्रेंड चाहिए जिससे वो इन्फ्लुएंस हो सके या फिर जिनके साथ वो आगे बढ़ सके। और ये डिफरेंस आप तभी क्रिएट कर सकते हैं अगर आप उनसे एंगेज हो, डायरेक्ट डीएम के थ्रू, कमेंट्स के थ्रू, क्यूएनए के थ्रू या फिर लाइव स्ट्रीम के थ्रू। जब तक मेरे इस चैनल पे दस हज़ार सब्सक्राइबर्स नहीं हो गए थे, तब तक मैं अपने इंस्टा पे डायरेक्ट डीएम के थ्रू हर एक बंदे का रिप्लाई किया करता था और उनकी हेल्प करता था। मैं पर्सनली भी काफी लोगों को गाइड किया है और मैसेजेस के थ्रू मैंने एक हज़ार से भी ज्यादा लोगों से एंगेज किया है और उनको इस बात से खुशी मिलती है। वो लोग मुझे एज ए यूट्यूबर से बढ़ के एक फ्रेंड और एक मेंटोर की तरह देखते हैं और अनकंडीशनली सपोर्ट भी करते हैं। और इसी वजह से मेरा नेटवर्क भी इतना स्ट्रांग हो पाया, जिसकी वजह से मुझे काफी सारे नए यूट्यूबर से मिलने का मौका मिला और काफी सारे स्ट्रगलर से भी मिलने का मौका मिला और हम सब एक दूसरे की हेल्प करते हुए आगे बढ़े हैं। जैसे कि मेरी पिछली वीडियो का थंबनेल देवेश ने बनाया था, जिसको मैंने हेल्प की थी यूट्यूब पे ग्रो करने के लिए। आप एक बार जाके उसका चैनल भी देख सकते हैं। इवन आज भी सोने से पहले मैं कम से कम 20 से लेकर 30 डीएम्स का रिप्लाई करता हूँ और इससे एक ऐसा इंपैक्ट बना है कि कल को अगर मैं कोई एक नया चैनल भी खोलता हूँ, भले कुकिंग के ऊपर ही क्यों ना हो, वो लोग मेरे को सपोर्ट करेंगे। डजेंट मैटर कि मैं क्या कर रहा हूँ। जैसे जैसे चैनल ग्रो होने लगता है, आपके पास काम बढ़ने लगते हैं और आपके पास ऑडियंस से एंगेज करने का उतना ही कम टाइम बचता है। लेकिन मेक श्योर जिन्होंने इस चैनल की स्टार्टिंग में आपको सपोर्ट किया था, आप उनको एंड तक सपोर्ट करो, क्योंकि वो स्कूल फ्रेंड्स की तरह होते हैं। और क्योंकि आज मुझे मौका मिला है तो मैं अमन पटेल के साथ साथ उन सभी सब्सक्राइबर्स को थैंक यू बोलना चाहता हूँ जो मेरे चैनल की स्टार्टिंग से लेके अभी तक मेरे साथ बने हुए हैं और इनको मैं एज अ ट्रू फैमिली मानता हूँ। अब आपको वो सारे छह पॉइंट्स पता है जो आपको ध्यान में रखने चाहिए 2024 में एक यूट्यूब चैनल खोलने से पहले। और अगर आपने सोच लिया है कि आप एक यूट्यूबर बन के ही रहेंगे तो मेरी इस प्लेलिस्ट को जरूर देखना। आप ऑलरेडी अपने कंपटीशन से काफी ज्यादा आगे बढ़ चुके होंगे। इसी के साथ इस वीडियो को खत्म करते हैं। मैं गिव अवे का विनर अगली वीडियो में अनाउंस करूंगा और अगली वीडियो एक क्यू एन ए होगी, जहां पे मैं यूट्यूब से रिलेटेड हर क्वेश्चन का आंसर दूंगा। तो कमेंट सेक्शन में अपने क्वेश्चन लिख दीजिए, क्योंकि अगली वीडियो में उसका आंसर मिलने वाला है।